नमस्कार दोस्तों क्रेटा जो कार है उसका विखने का कारण क्या है सबसे ज़्यादा अपने सेग्मेंट में और इसके अंदर क्या क्या खासियत हैं लोग इसे क्यों इतना पसंद करते हैं यह मैं सब आपको आज जानकरी देने वाला हूं तो सबसे पहले मैं पता दूँ प्रोडेक्ट है 2016 में लौच होने के बाद इसकी त्यक्लिफ चाहे हैं कार के वह हर दो साल में चेंज हुए है जैसे कि अगर बात करें तो यह जो है चोथा जनरेशन है कार का जो क्रेटा में चेंज हुआ है जो कि लोगों को हर जनरेशन इसकी बहुत ज्यादा पसंद आती है लगातार 2016 से 2023 तक की कार यह जो है सेग्मेंट अपने आप में एक अपनी रिकोर्ट टोर्ट सेल को बनाता जा रहा है इस कार की जो पर्फोमेंस की बात है वह भी हम आपको अभी डिसकस करेंगे आपको बताएंगे इस वीडियो के अंदर तो सबसे पहले क्रेटा के बार करेटा में जो है आपको एक स्टेबिलिटी गाड़ी का चलाने का एक प्लेजर और गाड़ी के अंदर जो कमफर्ट है स्पेस और इंजिन की पर्फोमेंस यह बहुत अपने आप में बहतर है यह भी एक कारण है क्रेटा का ज्यादा बिखनेगा अगर हम इसकी आज बात करत आप प्रंट से देखेंगे तो इसमें कास्केट डिजाइन दिया गया है क्रॉम करिशिंग के साथ फ्रंट में ही नीचे आपको पोगलांस इंडिगेटर साइड में दिए गया है और इसमें जो है प्रोजेक्टर हाइड लैंप आते हैं फ्री एसकॉट फंक्शन के साथ भी डियारल अलेडी लाइट इसके अंदर जो रनिंग कंडिशन के साथ आपको इसमें विजिबल होती है और जो इसका फोकस है प्रोजेक्टर है यह काफी अच्छा होता है और आप आपको करनी इसमें लैंप भी दे गए हैं जैसे कि आपको इंट लेते हैं लैप आइड लैट तो भी इसमें विजिबल हो जाते हैं इसी के अंदर प्रोजेक्टर लैंप के वह फंक्शन दिया गया है बात करते हैं रियर डूल शेट बंपर की इसमें इसके ट प्लेट एक यह मैट पनीश होता है जिसमें चोटे मोटे स्क्रेचेज जो होते हैं उससे हमें बचाता है गाडी का डॉल टॉन टेक फ्रेंट से लुक भी काफी अच्छा इन्हेंस करता है अब दोस्कों जैसे की बताया गया है यह जो व्यरेंट खड़ा है डिस्पले में वर थे क्रेटा का एसक्स मैनुवल टॉप मोडल इस कार का जो मैनुवल टॉप आता है डांस्मिशन वह यह कार है अगर इसकी प्राइस की बात करें तो यहीं सम्करा लाट के अंदर ये ऐकार पीच़र्स के साथ आती है कर इसमें सारे पीचर्स है बस यह आपको आपको अंजिन के नज मिलेगी जो मेनुनव टॉप में आयसक यहां तक आते हैं इसे जो उपर इaat आते हैं जिzysta Rain फिकन और कुछ पीचर जो ईसमें डो जाते हैं तो ये कार जो आपको 17 लाग की रेंज में मिल जाएगा